नमस्कार, RS Annapurna Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम हरा लहसुन और हरी मिर्च का thecha बनाएँगे और उसके साथ में चावल की रोटी बनाएँगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने तवे में एक छोटा चम्मच तेल ले लिया है। इसमें हरा लहसुन और अदरक, हरी मिर्च, हमने तीन हरी मिर्च ली है और एक इंच अदरक और लहसुन इस तरह हमने उसका जड़ पहले काट के डाला है। तीनों को हम एक साथ डाल करके एक डेढ़ मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। हम हरी पत्ती बाद में डालेंगे क्योंकि हरी पत्ती जल्दी से जल जाती है और हमें इस चटनी में थोड़ा सा हरी लहसुन की पत्तियों का क्रंच आना चाहिए, इसलिए हमें उसे बाद में डालना है। और दो तीन चम्मच मूंगफली डाल दिया है। मूंगफली को हमने भूनकर छिलका निकाल कर डाला है और स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं। इसे भी डालकर हम एक मिनट के लिए पका लेते हैं। इसे हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, बस हल्का सा सॉफ्ट हो जाए इतना ही पकाना है। अब गैस बंद करके इसे हम एक खलबट्टे में निकाल लेते हैं और हम इसे कूट लेते हैं। आप मिक्सी जार में भी पीस सकते हैं, लेकिन उसमें का जो हम thecha बनाते हैं उससे ज़्यादा टेस्टी खलबट्टे में या सिलबट्टे पे दरदरा सा कूट के बनाएं तो ज़्यादा टेस्टी होता है। हमने इसे कूट लिया है तो अब इसमें आधा नींबू का रस डाल देंगे, इसे मिक्स कर देते हैं। ये हमारा स्पाइसी और टेस्टी सा thecha बनके रेडी है। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये थोड़ा तीखा ही अच्छा लगता है। अगर आपको तीखा कम ज़्यादा करना तो अपने हिसाब से मिर्ची डाल सकते हैं। अब हम रोटी बनाएंगे। हमने एक कप चावल का आटा ले लिया है, उसमें हम दो पिंच नमक डाल देते हैं। इसे मिक्स कर देंगे और इसमें गर्म पानी डालकर इसका एक डो तैयार करना है। तो इसे हमने गर्म पानी डाल लिया है। अब ये गर्म है तो इसे हम पहले चम्मच से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स कर लिया है तो अब हम इसे हाथ से मसलते हुए डो तैयार करेंगे। चावल की रोटी बनाते हैं तब हमें एक साथ पूरा आटा नहीं तैयार करना होता है, इससे रोटी फटने लगती है। तो आप रोटी बनाएं तो थोड़ा-थोड़ा आटा तैयार करते हुए मलते हुए जाए और फिर उसकी रोटियां बनाते जाए, वरना ये फटने लगता है। तो इसकी हमने दो लोई बना ली है। तो अब इसमें हम सूखा आटा लगा लेते हैं और अपने हथेली की सहायता से इस तरह हल्के हाथों से प्रेस करते हुए हमें इसे बड़ा करना है और सूखा आटा लगाते जाना है ताकि ये थाली में या हाथ में चिपके नहीं। तो देखिए इस तरह हमें चावल की रोटी बना के तैयार करनी है।
देखिए, हमने इतना पतला बनाया है। तवा हमने गर्म कर लिया है और उस पर डाल देते रोटी और चावल की रोटी के ऊपर हम थोड़ा सा पानी डालकर इस तरह सब तरफ़ फैला देते हैं। जब ये नीचे से सिक जाए तब हम इसे पलटेंगे। तो देखिए अब नीचे से सिक चुका है तो हम इसे पलट देते हैं। और नीचे से भी जब ये फिर सिक जाए तो हम इसे फिर से पलटेंगे और इसे पेटेला से हल्का हल्का सा प्रेस करते हुए फुला लेंगे। हमने हरे लहसुन का thecha बनाया है। आप इसी तरह सूखे लहसुन का भी thecha बना सकते हैं। तो देखिए, जब तक ये रोटी सीख रही थी, तब तक हमने दूसरा रोटी भी बना के तैयार कर लिया है। इसे भी तवे पे डाल देते हैं सेकने के लिए। ये चा, ये thecha चावल की रोटी के साथ, बाजरे, जवारी की रोटी के साथ या फिर गेहूँ के आटे की रोटी के साथ में भी ये ये thecha टेस्टी लगता है। तो कभी कभी आपका सब्ज़ी खाने का मन ना करे तो आप इस तरह हरे लहसुन का thecha बनाएँ या फिर आपके पास हरा लहसुन नहीं है तो सूखा लहसुन का भी thecha बनाकर आप खा सकते हैं। तो देखिए हमारा हरे लहसुन मिर्ची का thecha और चावल की रोटी बनके तैयार है। आप इसे गर्मा गर्म खाएँ। चावल की रोटी ठंडी होने पे अच्छी नहीं लगती। आप इसे गरम गरम में ही खाएँ, आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। अगर आपको हमारी recipe अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि नए वीडियो आपको मिल सके। धन्यवाद।